राजकीय इंटर कालेज के मैदान पर रायबरेली की पुरुष और महिला खो-खो टीम का चयन ट्रायल संपन्न हुआ। इस चयन ट्रायल में महिला और पुरुष खिलाड़ी मिलाकर कुल बयालीस खिलाड़ियों ने प्रतिभाग किया। आपको बता दें कि जिला खो-खो संघ सचिव लक्ष्मी कांत शुक्ला ने बताया कि रायबरेली के पुरुष और महिला टीम चयनित होकर 29 और 30 जून 2019 को प्रयागराज में होने वाली राज्य स्तरीय आमंत्रण खो-खो प्रतियोगिता में प्रतिभाग करेंगे। जहां पुरुष खो-खो टीम के कोच ईश्वरदीन और मैनेजर आशुतोष तिवारी को बनाया गया तो वहीं महिला खो-खो खो टीम की कोच रत्ना मिश्रा और टीम मैनेजर ऋषि कांत मिश्रा को बनाया गया है। टीम सेलेक्टर की भूमिका अंतर्राष्ट्रीय खो-खो निर्णायक सत्य प्रकाश तिवारी और राष्ट्रीय निर्णायक नवनीत वर्मा ने निभाई। जिला खो-खो संघ के अध्यक्ष मुकेश बहादुर सिंह ने सभी चयनित खिलाड़ियों को बधाई दी। इस अवसर पर थांगता मार्शल के जिला सचिव विवेक मौर्य, जिला कराटे संघ के सचिव राकेश गुप्ता, रवींद्र कुमार आदि मौजूद रहे। आइए देखते हैं रायबरेली से हमारे संवाददाता रजनीकांत अवस्थी की यह रिपोर्ट।